Good morning friends, welcome back to my channel. आज फ्रेंड्स आपको मैं बहुत ही खूबसूरत कनेर प्लांट के बारे में केयर टिप्स बताऊंगी कि विंटर में हम किस तरह से इसकी देखभाल करें। और आप देख ही रहे हैं कितने प्यारे प्यारे से फ्लावर्स आ रहे हैं। और मैंने इस पे कौन कौन सा Fertilizer दिया है, क्या किया है और इतने प्यारे फ्लावर मैंने कैसे पाए हैं, यही आज बताऊंगी। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स इसे आपको कैसे जगह पर प्लेस करना है, तो आप इसे बिल्कुल फुल सनलाइट में रखिए। और कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो होने वाला प्लांट है। आप कहीं भी रोड साइड से छोटी सी छोटी कटिंग लाकर रेनी सीजन में इसे ग्रो कर सकते हैं। और देखिए मैंने इस तरह से यहाँ से पिंच भी किया था। तो यदि आप ब्रांच ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं अपने कनेर के प्लांट में तो इस तरह से प्रूनिंग करते हैं। तो प्रूनिंग के बाद दो तीन चार ब्रांच इस तरह निकलते हैं। देखिए तीनों में, दोनों ब्रांच में तीन तीन ब्रांच निकले हैं। और ये वाला ब्रांच मैं सिंगल ही रख दी थी, ध्यान नहीं रहा, इस वजह से देखिए लंबा सा हो गया है और इसी में फ्लावरिंग हुई है। तो बहुत आसानी से लग जाते हैं कटिंग से और कहीं से भी आप ला सकते हैं। मेरे गार्डन में ये तीन चार कलर मैंने ऐड किए हैं, लेकिन अभी इसी में फ्लावरिंग शुरू हुई है। एक डबल पेटल पिंक कलर का भी है, डार्क रानी कलर का, उसको भी मैंने पहले उसका वीडियो मेरे चैनल पर है, आप जाकर देख सकते हैं। और इसे कम से कम बड़ा, ज़्यादा से ज़्यादा बड़ा गमला दें, क्योंकि ये बड़ा ज़्यादा बड़ा प्लांट बनता है। नॉर्मल प्लांट की अपेक्षा इसकी हाइट ज़्यादा होती है, तो इसलिए इसे कम से कम 10 से 12 इंच का pot देना चाहिए। मैंने इसे सीमेंट के pot में लगाया है जो लगभग 10 इंच का है, जिससे कि इसकी ग्रोथ भी अच्छी बढ़ती है। और जब भी आप प्लांट लगाते हैं तो जब इनमें फ्लावरिंग नहीं हुई है फ्रेंड्स, उस समय हमें अपने प्लांट की ग्रोथ बढ़ानी चाहिए। तो ग्रोथ बढ़ाने के लिए आप डीएपी के तीन चार दाने गमले के हिसाब से पाँच छः दाने, जैसे मेरा गमला बड़ा है, बारह इंच का है, दस इंच का है, तो उसमें कम से कम पाँच से छः दाने डालकर गुड़ाई कर दीजिए और वाटरिंग कर दीजिए, जिससे कि आपके प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होगी। दस से कम से कम दस से पंद्रह दिनों के अंतराल में आपको वर्मी कंपोस्ट देना है, या गोबर की खाद है जो जो दो साल पुरानी हो, या kichan West compost है, इसको आप डालिए। आप चाहें तो लिक्विड भी डाल सकते हैं, जैसे कि अभी विंटर सीजन है तो विंटर सीजन में हम जो सरसों खली, नीम खली का लिक्विड Fertilizer बनाते हैं, उसे भी हम इस प्लांट को दे सकते हैं। और देखिए काफ़ी दिन हो गए हैं मेरे प्लांट भी इस तरह से इनकी रूट्स देखिए ऊपर आ गई है, ऊपर तक आ गई है। तो गुड़ाई करना बहुत ज़रूरी है और मैंने भी काफ़ी दिनों से गुड़ाई नहीं किया है, तो इसकी इस तरह से आप गुड़ाई कर दीजिए, और जिससे कि प्लांट को जो है रूट्स को हवा भी लगेगी और प्लांट आपका अच्छे से ग्रोथ भी करे, करेगा। तो इसकी मैं अभी फ्रेंड्स एक से दो इंच की लेयर की जो मिट्टी है उसे मैं निकाल दूंगी और निकाल कर बाहर कर दूंगी। और जो मैंने नई मिट्टी तैयार की है, आमतौर पर सारे गमलों के लिए जो मिट्टी मैं तैयार करती हूँ उसी को कम से कम दो इंच मैं और भर दूंगी, जिससे कि इसको अच्छे से अच्छा इस प्लांट को ग्रोथ मिले और प्लांट अच्छे से सर्वाइव कर सके। और यहाँ पर देखिए मैंने एक कटिंग भी लगा दी थी, इसी प्लांट की कटिंग है जहाँ पर मैं गुड़ाई कर रही हूँ, आपको दिख रहा होगा।
इसे मैंने ऐसे ही कटिंग लगा दी थी, वो भी बहुत अच्छे से ग्रो हो गई है। तो बस हल्के हल्के ऊपर से आपको इस तरह की मिट्टी निकालनी है और ऊपर से आपको नई मिट्टी भर देनी है, कम से कम दो इंच की मिट्टी भर देनी है। और देखिए ये मेरा कटिंग से लगा हुआ है और ये बहुत आसानी से ग्रो भी हो गया है। Fertilizer भी आपको इसी तरह देना है। जो भी Fertilizer देते हैं गुड़ाई करने के बाद ऊपर की एक से दो इंच की मिट्टी निकाल कर आप Fertilizer डालिए, उसके बाद मिट्टी से ढक दीजिए और वाटरिंग कर दीजिए। और इंसेक्ट अटैक तो इसमें कुछ लगते नहीं हैं, अभी तक मेरे कनेर के प्लांट में इंसेक्ट अटैक नहीं हुए हैं। ख़ास तौर पर फ्रेंड्स हमारे गार्डन में जो है दूसरे प्लांट से ही इंसेक्ट अटैक होते हैं। और आप चाहें तो फ्लावरिंग के लिए एन पी के नाइनटीन नाइनटीन का स्प्रे भी कर सकते हैं और गमले में दे सकते हैं। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स।